हेलो, पिछली वीडियो में हमने लूपिंग स्टेटमेंट के फॉर लूप के बारे में जाना। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी हुई है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। आज हम इस वीडियो में while loop के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले while loop ये होता क्या है, इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, while loop कंडीशन पर डिपेंड करते हैं। यदि कंडीशन ट्रू होती है तो लूप चलता है और जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो कंपाइलर ब्लॉक ऑफ कोड से एग्जिट हो जाता है। तो ये while loop की डेफिनेशन है। इसके बाद हम while loop का सिंटैक्स जानेंगे। तो while loop का सिंटैक्स है, यहाँ पे ये while लगाएंगे, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, इसके बाद ये करली ब्रैकेट इसको ओपन करेंगे, इसके बाद लिखेंगे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, यहाँ पे कोड एग्जीक्यूट होगा, इसके बाद हम करली ब्रेसेस को क्लोज कर देंगे। तो ये जो है while loop का सिंटैक्स है। ये while loop का चार्ट है। यहाँ से हम वैल्यू स्टार्ट करेंगे। ये देखो, इसको बोला जाता है इनिशियलाइज। इसके बाद ये जो है यहाँ पे कंडीशन लगाई जाती है। अगर कंडीशन सही होती है तो ये एग्जीक्यूट करेगा, ये देखो ये एग्जीक्यूट करेगा। अगर कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये यहाँ पे जाएगा और इसके बाद ये नीचे यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। तो जब तक कंडीशन सही होती है ये लूप चलता रहता है, जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये लूप एग्जिट हो जाता है। इसके बाद हम while loop का प्रोग्राम जानेंगे। तो ये while loop का प्रोग्राम है, write a program to demonstrate the use of while loop. तो इस प्रोग्राम को हम नोटपैड में करेंगे। ये हमने नोटपैड को ओपन किया और इसमें हमने ये while loop का प्रोग्राम लिखा हुआ है। सबसे ऊपर लिखा हुआ है doc type H T M L, इसके बाद लिखा हुआ है एच टी एम एल, इसके बाद बॉडी, इसके बाद php को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे variable x is equal to two, ये देखो टू यहाँ पे वैल्यू भरी हुई है। इसके बाद यहाँ पे while loop ये लगाया हुआ है, यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है। ये देखो while के बाद यहाँ पे ये जो राउंड ब्रेसेस में लिखा हुआ है variable x is less than equal to six, round braces close. इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को ओपन किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है इको वेरिएबल x, इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल x यहाँ पे लिखा हुआ है इंक्रीमेंट, ये देखो इंक्रीमेंट यूज़ किया है। इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन, करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद php को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद बॉडी और इसके बाद html को क्लोज किया हुआ है। तो ये सारा जो है ये while loop का प्रोग्राम है। इसको हम यहाँ पे सेव करेंगे। तो सेव करने के लिए हम फाइल पे जाएंगे, इसके बाद सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद सी ड्राइव इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे बाम सिक्सटी फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डब्ल्यू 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 यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद प्रोजेक्ट फोल्डर में हमने इसको सेव करके रखना है, तो प्रोजेक्ट फोल्डर को ओपन करेंगे। ये ओपन किया, यहाँ पे हम फाइल का नेम देंगे ओपी, ओपी फाइल का नेम दिया। इसके बाद लिखेंगे डॉट, इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे php की, php ये लिखा। लिखने के बाद हम यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। ये सेव किया। सेव करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे, ये मिनिमाइज़ किया। इसके बाद फिर हम वाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। ये ओपन करने के बाद ये वाम सर्वर ये देखो टास्क बार में आ गया है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ऊपर यहाँ पे लिखेंगे लोकल होस्ट, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट लिखने के बाद फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे। यहाँ पे फाइल नेम हमने ओपी दिया था, इसके बाद डॉट php लिखेंगे, ये php लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आउटपुट आ गई है। तो इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, तो यहाँ पे हम ये एच वन यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे एच वन हमने यूज़ किया और एच वन को यहाँ पे नीचे क्लोज़ कर देंगे। ये एच वन हमने क्लोज़ कर दिया। क्लोज़ करने के बाद इसको फिर यहाँ पे सेव करेंगे। ये सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे two three four five six ये आ गया। तो ये कैसे आया है? यहाँ पे ये देखो variable x is equal to two, यहाँ से हमने टू से स्टार्ट किया हुआ है तो ये टू से यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद ये देखो यहाँ पे वाइल, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है variable x is less than equal to six, कि ये जो वैल्यू है सिक्स ये लेस देन और इक्वल टू सिक्स है। तो ये देखो ये सिक्स भी आएगा और इससे कम जितने भी ये यहाँ पे नंबर हैं वो भी आएंगे। तो ये सभी यहाँ पे आ गए हैं। अगर हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करते हैं, ये टू की जगह यहाँ पे थ्री लगाते हैं, ये देखो थ्री लगाया। थ्री लगाने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे और रिफ़्रेश करेंगे तो ये थ्री से स्टार्ट होगा। ये देखो इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव पे गए, सेव पे जाने के बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे। ये देखो अब यहाँ से हमने स्टार्टिंग कहाँ से की हुई है, थ्री से, तो ये थ्री से यहाँ से आ रहा है थ्री फोर फाइव सिक्स। अगर हम यहाँ पे वैल्यू बढ़ाते हैं, जैसे थ्री से लेके कितने तक, ट्वेंटी तक आना चाहिए, तो यहाँ पे ट्वेंटी भरते हैं। ये ट्वेंटी ट्वेंटी भरने के बाद जब हम यहाँ पे इसको सेव करेंगे और रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे वैल्यू जो है थ्री से स्टार्ट होगी और ट्वेंटी तक आ जाएगी। इसको यहाँ पे सेव करके देखते हैं। ये सेव पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे। ये देखो रिफ़्रेश करने के बाद ये जो वैल्यू है थ्री से स्टार्ट हुई है और ट्वेंटी तक यहाँ पे आ गई है। क्यों आई है? क्योंकि हमने यहाँ पे कंडीशन पे लिखा हुआ है less than equal to twenty, तो ये ट्वेंटी तक यहाँ पे वैल्यूज़ आ गई हैं।
अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो ट्वेंटी है, ट्वेंटी पहले आए, उसके बाद नाइनटीन आए, उसके बाद एटीन आए, उसके बाद सेवनटीन, उसके बाद सिक्सटीन, उसके बाद फिफ्टीन, तो ये कैसे करेंगे और लास्ट में जो है वैल्यू वो जीरो आए। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये variable x is equal to three लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी। ये ट्वेंटी किया, ट्वेंटी करने के बाद यहाँ पे ये वाइल के बाद ये कंडीशन लगाई हुई है राउंड ब्रेसेस में वेरिएबल x, यहाँ पे हम ग्रेटर देन लगाएंगे। ग्रेटर देन लगाने के बाद इक्वल टू यहाँ पे हम वैल्यू भरेंगे जीरो। ये जीरो भरा, भरने के बाद क्या करेंगे हम, ये यहाँ पे इको, ये देखो वेरिएबल x लिखा हुआ है और यहाँ पे वेरिएबल यहाँ पे इंक्रीमेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे डिक्रीमेंट लगा देंगे। ये देखो यहाँ पे हम चेंज कर देंगे डिक्रीमेंट, ये देखो डिक्रीमेंट लगा दिया। इसका मतलब ये है कि ये यहाँ से स्टार्ट करेगा ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, इस हिसाब से स्टार्ट करेगा और कहाँ तक जाएगा ये जीरो तक। यहाँ पे हमने कंडीशन लगा दी है। तो ये देखो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी और यहाँ पे लास्ट में आएगा जीरो। तो इसको करके देखते हैं। यहाँ पे इसको सेव किया, ये सेव पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद अब देखो यहाँ पे twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen और ये वैल्यू कहाँ तक गई हुई है, ये देखो लास्ट में जीरो है। तो इस तरह से हम यहाँ पे while loop का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने while loop के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।